हेलो फ्रेंड्स, अगर आप चाहते हैं ऐसी ही स्वादिष्ट रेसिपीज आपको रेगुलरली मिलती रहे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।
आज हम बनाएंगे शेजवान सॉस। शेजवान सॉस का यूज़ आप Schezwan rice, Schezwan noodles, Schezwan bread या किसी भी सिंपल सी सब्जी का टेस्ट बढ़ाने में इसका यूज़ कर सकते हैं। तो बनाते हैं शेजवान सॉस। तो शेजवान सॉस बनाने के लिए यहाँ पर हमने ली है पंद्रह सूखी बेलगड़ी मिर्च। आप बेलगड़ी मिर्च की जगह पर किसी भी मिर्च का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपकी मिर्च थोड़ी ज़्यादा तीखी है तो आप मिर्च को बीच में से कट करके उसके बीज को निकाल दीजिए। तो बेलगड़ी मिर्च ज़्यादा तीखी नहीं होती है तो हम इसमें से इसके बीज को नहीं निकालेंगे। आप अपने हिसाब से ज़्यादा तीखी या कम तीखी मिर्च का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हमें मिर्च को सॉफ्ट करना है तो इसके लिए हम मिर्च में एक गिलास पानी डाल करके इसे पंद्रह से बीस मिनट के लिए कवर करके रख देंगे। पंद्रह से बीस मिनट के बाद हम देखेंगे मिर्च थोड़ी सॉफ्ट हो गई है। अब हमें मिर्च को ग्राइंडिंग जार में डाल करके एक दरदरा पेस्ट रेडी करना है और हमें ग्राइंडिंग जार में सिर्फ मिर्च ही डालनी है, इसमें पानी ऐड नहीं करना है। अब हम मिर्च से एक दरदरा पेस्ट रेडी कर लेंगे। तो पेस्ट रेडी है। तो यहाँ पर मिर्च दरदरी पिस गई है। आप अपने हिसाब से मिर्च को बारीक या मोटा पीस सकते हैं। तो अब हम चलेंगे शेजवान सॉस बनाने की तरफ। तो पैन गरम है, पैन में डाल देना है हमें तीन बड़े चम्मच तेल और तेल को हमें बहुत ज़्यादा गरम नहीं करना है, मीडियम गरम करना है। तेल हल्का गरम है, उसमें हमें डाल देना है पंद्रह बारीक कटे हुए लहसुन। लहसुन को आप ग्रेट भी कर सकते हैं। लहसुन को ऑयल में बीस सेकंड के लिए हमें घुमा लेना है। अब इसमें डाल देनी है तीन इंच अदरक बारीक कटे हुए। आप अदरक को ग्रेट भी कर सकते हैं। अब गैस के फ्लेम को मीडियम करके तीस से चालीस सेकंड के लिए लगातार चलाते हुए बिल्कुल हल्का गोल्डन ब्राउन भून लेना है और गैस की फ्लेम को मीडियम ही रखना है।
ये हल्के गोल्डन ब्राउन हो गए हैं। अब हमें गैस की फ्लेम को लो कर देना है और लो फ्लेम पर हमें पिसी हुई मिर्च को डाल देना है। अब लहसुन और अदरक में मिर्च को अच्छे से मिक्स कर लेना है। मिक्स कर लेने के बाद हमें इसे कवर करके पाँच मिनट तक लो फ्लेम पर पकने देना है। पाँच मिनट के बाद हम देखेंगे मसालों में से ऑयल निकलने लगा है। अब इसमें डाल देनी है दो चम्मच बारीक कटी हुई धनिए की डंडियाँ। आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। अब हमें इसमें डाल देना है एक चम्मच नमक। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से इसमें ऐड करें। अब नमक को सारी चीज़ों में अच्छे से मिक्स कर देना है। अब इसमें डाल देना है आधा चम्मच सोया सॉस और सोया सॉस को भी मिक्स कर देना है। अब ग्राइंडिंग जार में जो मिर्च लगी हुई है उसमें हम एक कप पानी डाल करके इसमें डाल देंगे। पानी को सभी चीज़ों में मिक्स कर देंगे। इसकी थिकनेस आप देख सकते हैं। अब पंद्रह मिनट के लिए हम इसे कवर करके रख देंगे। पंद्रह मिनट के बाद हम देखेंगे कि सारी चीज़ें अच्छे से पक गई हैं और साइड्स में ऑयल भी आने लगा है। अब हम इसमें डाल देंगे दो चम्मच विनेगर और विनेगर डाल करके गैस की फ्लेम को लो करके एक मिनट तक कवर करके इसे पकने देंगे। एक मिनट हो गए हैं और रेडी है हमारे शेजवान सॉस। सॉस में हमने ऑयल थोड़ा ज़्यादा ही डाला है क्योंकि ऑयल डालने से चीज़ें ज़्यादा दिन तक स्टोर करके रख सकते हैं और विनेगर से भी हम चीज़ों को ज़्यादा दिन तक स्टोर करके रख सकते हैं और विनेगर से चीज़ों का टेस्ट भी बढ़ता है। आप विनेगर की जगह पर नींबू का रस भी यूज़ कर सकते हैं। इस सॉस का यूज़ आप फ्रिज में किसी एयर टाइट कंटेनर में रख करके तीन से चार महीने तक यूज़ कर सकते हैं।
हेलो फ्रेंड्स, अगर आप चाहते हैं ऐसे ही स्वादिष्ट रेसिपीज़ आपको रेगुलरली मिलती रहे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।